हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का rabia ka kitchen में। जैसा कि हम सब जानते हैं, फूल गोभी यानी कि कॉलीफ्लावर हर किसी की फेवरेट नहीं होती, हर कोई इसे खाना पसंद नहीं करता है। लेकिन आज हम बनाएंगे उसकी ऐसी रेसिपी जिसे खाते ही सब उंगलियां चट कर जाएंगे। यस, आज हम बनाएंगे veg lollipop जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, स्पाइसी और क्रिस्पी हो गए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं हमारे आज के वीडियो से। लॉलीपॉप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है तीन बड़ा चम्मच मैदा, दो बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर, एक से डेढ़ बड़ा चम्मच चावल का आटा यानी कि राइस फ्लावर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक चुटकी रेड फूड कलर, एक बड़ा चम्मच रेड चिली सॉस, आधा छोटा चम्मच सोया सॉस, एक से डेढ़ बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा नींबू का रस और हमारी ब्लांच की हुई पार बॉईल की हुई फूल गोभी यानी कि कॉलीफ्लावर। लॉलीपॉप बनाने के लिए सबसे पहला हम हमारी फूल गोभी को कट कर लेंगे और फूल गोभी को कट करते वक्त हमें ये ध्यान में रखना है कि उसकी जो स्टेम होती है उसे हमें ज़्यादा शॉर्ट नहीं करना है, ज़्यादा छोटा नहीं करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने मेरी सारी फूल गोभियों को कट कर लिया है और उसका जो नीचे का स्टेम है, नीचे का जो पोर्शन है वो वैसे ही लंबा है, उसे मैंने ज़्यादा शॉर्ट नहीं किया है, ठीक है। अब हम इसे पार बॉयल कर लेंगे, जिसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बर्तन। अब उसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ लीटर पानी, साथ ही में हम उसमें डाल देंगे दो छोटा चम्मच नमक। उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब उसमें हम हमारी जो कट की हुई फूल गोभी थी उसे ऐड कर लेंगे। उसे अच्छे से मिक्स करके हम इसे कवर कर लेंगे और तीन से चार मिनट के लिए इसे कुक कर लेंगे। इसे हमें सिर्फ तीस से चालीस परसेंट तक ही कुक करना है और इसमें हमने नमक इसलिए ऐड किया ताकि हमारी जो फूल गोभी है वो टेस्टलेस ना लगे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी जो फूल गोभी है वो बॉईल हो चुकी है। अब हम इसे एक कंटेनर में निकाल लेंगे और इसे साइड में रख लेंगे जब तक कि हम इसकी कोटिंग बना लेंगे, ठीक है। कोटिंग के लिए यहाँ पे मैंने लिया है मैदा, कॉर्नफ्लावर, चावल का आटा, स्वाद अनुसार नमक। इन्हें हम ऐसे रफली मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम ऐड कर लेंगे हमारे अदरक लहसुन का paste, red chilli sauce. Red chilli sauce आप अपने स्पाइस और टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, सोया सॉस, नींबू का रस, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और हमारा रेड फूड कलर। ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप इसे डालोगे तो हमारे लॉलीपॉप का कलर और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बाइंडिंग बनाते वक्त हम इस स्टेज में जो हमारा पानी है उसे नहीं ऐड करेंगे। हमारे जो नींबू का रस, अदरक लहसुन का पेस्ट और बाकी जो सारे सॉसेस है उसका जो पानी होता है उसमें हम इसे मिक्स करते रहेंगे, ठीक है। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच पानी और स्लोली स्लोली हम इसे मिक्स करते जाएंगे। इसमें हम पानी डायरेक्टली नहीं ऐड कर रहे क्योंकि हमें इसकी जो कोटिंग है उसे ज़्यादा ना वाटरी बनाना है ना ही ज़्यादा थिक बनाना है। अगर आप बाइंडिंग को ज़्यादा वाटरी बना लोगे तो हमारे फूल गोभी पे वो अच्छे से कोट नहीं होगी और अगर आप इसे ज़्यादा थिक बना लोगे तो हमारी सिर्फ कोटिंग ही दिखेगी, ठीक है। तो धीरे धीरे हम इसमें अपने अंदाज से पानी मिलाते जाएंगे।
तो ये देखिए यहाँ पे हमारी जो परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारी कोटिंग की वो हमें मिल चुकी है। तो यहाँ पे हमारी फूल गोभी भी रेडी है और हमारी कोटिंग भी। तो चलिए अब हम इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। एक एक करके हम हमारी फूल गोभी को इसमें अच्छे से डिप करेंगे। ध्यान रहे हमें इसकी जो स्टेम है उस पर ज़्यादा कोट नहीं करना है और जो भी एक्सेस कोटिंग है हमें इसे यहीं पे रिमूव कर लेना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। तो सारे हमारे जो lollipop है वो अच्छे से कोट हो गए हैं। अब हम इसे एक एक करके डीप फ्राई कर लेंगे। हम इसे तब तक पका लेंगे जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाते और उनका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो देखिए जैसे जैसे हम इसे फ्राई कर रहे हैं उसकी जो खुशबू है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आ रही है, मज़े की आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे जो lollipop है वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे लॉलीपॉप्स को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मेरे सारे लॉलीपॉप्स को फ्राई कर लिया है। अब इसके स्टेम पे हम फॉइल पेपर को रैप कर लेंगे। फॉइल पेपर को रैप करने से हमारे lollipop को एक अच्छा सा लुक मिलेगा, ठीक है। तो बस ये तैयार हो गए हमारे गर्मा गर्म क्रिस्पी कुरकुरे मज़ेदार स्पाइसी veg lollipop. सर्व करें इस गर्मा गर्म crispy spicy veg lollipop को शेजवान चटनी के साथ और कुछ कटे हुए पत्ता गोभी के साथ। इसे आप कोई भी किटी पार्टी में, ओकेशन में या फिर बच्चों के पार्टी में एज अ starter भी सर्व कर सकते हो। मजा लीजिए इस veg lollipop का। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अपना प्यार दीजिए, लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के आसान मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए rabia ka kitchen को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और मैं मिलूंगी आप लोगों को मेरे अगले वीडियो में कुछ इसी तरह की रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।